मस्कावर दुस्तों स्वाधत है आपको अपने यूटूब चैनल पे दूस्तों आज हम जो बात करने बाले हैं दूस्तों इस में सुरू से लेकि लाश्ट तक बात करेंगे और कंप्लीट रूप से बात करेंगे कि इसकी परिक्षा कब अंत तक और देखते रहें दोस्तों बिलकुल step by step बिलकुल सुरू से समझेंगे और लाश्ट तक हम पूरी चैन प्रिक्तिरिया के बारे में बताएंगे कि और साथ में ये भी बताएंगे कि इसकी कटाफ इतनी कम क्यों जाती है और साथ में ये भी बताएंगे दोस्तों कि इस परिक्षा में इतने कम कंडिडेट भागीदारी क्यों करते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम पूरी बात आपको सुरू से बताते हैं और सुरू करते हैं वीडियो को दोस्तों फोरेश्ट गार्ड की परिक्षा जो 2020 मार्च में प्रस्तावित थी जो की कोविड-19 को चलते हुए ये परिक्षा इस्तखित हो गई इसके चलते हुए दोस्तों अभी तक वेबसाइट की तरफ से कोई भी सूचना इस भरती को लेकर के नहीं है तो दोस्तों हम बड़ी अपडेट भी देंगे कि इसकी परिक्षा आपको कब तक हो सकती है ठीक है तो दोस्तों सुरू से बात कर लेते हैं पहले तो हम बात करते हैं कि इस परिक्षा में कितनी वेकेंसी निकली थी इस जो वे वेकंशी में मैंने खुद पार्टिशन परीकिसाइट कर लेकिन मैं क्षया को ईसनो नहीं कर पाया क्योंकि मेरा चैन कर ही दूसरी जगे हो गया था तो मैंने बहां पर ज्टेर लिया तब मैं इसको छोड़ दिया था ठीक? तो इसके बारे में मुझे पूरी डिटेल में जान करी कि कैसे क्या होता है कितनी रेस और कैसे हम रेस को आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं और इसकी परीक्षा में क्या क्या पूचा जाता है जो कि बहुत आसान होता है और इसकी मेरीडी भी बहुत जादा कम जाती इन सब पर हम बात करेंगे तो सबसे जो आई थी दोस्तों, ऐखरहुझे जो आटरे जो आखाज़कों अगाइक तेखके , इसकी जो फीज थी एक。 157 रुपे थी, और इसमें दोस्तों हम बात कर लेते हईट के बारे मी छो पुरसों के लिए हईट हाइट थी वह рублей जो थी वmun के टी वह एक- equiv ठीक है बात कर लेते हैं दोस्तों तो यह जो वन की बात कर देंगे दो तो देखते हैं दोस्तों इसमें परीक्षा में क्या क्या पूछा गएगा इसमें दोस्तों आश्ची नंबर जो पूछे जाएंगे आप असी-अंक आएंगे आश्ची कुषिन के यादि प्रिशनों की संख्या होगी ऑसी और जो की असी-अंक के होंगे ठीक हिंदी और लेख 16 वाले में जो पूचे गए थे वो 180 कुश्चन पूचे गए थे तो अब इंटर्विव को खतम कर दिया गया है तो अब 200 नंबर की परीक्षा आपकी होगी ठीक है यदि दोस्तों आप हमारे चैनल से जुड़े रहते हैं आप हमारे चैनल को सस्क्राइब करके रखते हैं तो दोस्तों हिंदी में से आप यकीन वानिए यह अश्ची कुश्चन में से मैं गारंटी ले सकता हूं कि आप 75 कुश्चन का पेपर सॉल्व करके आएंगे क्यों क्योंकि हिंदी दोस्तों इसमें जहां से पूची जाती है, हिंदी पे मैंने बहुत कुछ, हिंदी को बहुत अच्छे से समझाए, क्योंकि जब मैंने इसकी परीक्षा देती, तो हिंदी में खुद मेरे 78 कुश्चन थे, यानि कि 80 में से आप मान के चलिए, 78 मेरे इसी में से थे, इसकी जो बनेते परीक्षा में, ठीक है, तो इसके लिए हम फिजीकल के लिए क्वालिफाई हो गए तो फिजीकल यहां इसका लखनव में हुआ था, इंटर्व्यू भी इसका लखनव में गौंती नगर, जो बिभूती खंड है, बहीं पर इसका इंटर्व्यू होता, और इसकी जो परीक्षा में, जॉब मिलने के चांसिस बन जाएं, दोस्तो यह परीक्षा बहुत अच्छे रंक से संपन कराई जाती है, यानि कि इस जॉब में बहुत आसानी से अगर कोई सीरियस कंडिडेट है, वो बहुत आसानी से इसमें जॉब ले सकता है, तो दोस्तो इसमें जो द दोस्तो अब हम जो बात कर लेते हैं, देखिए आपको 25 किलो मीटर की रेस कंप्लीट करनी होगी, 4 घंटे 10 मिनट में, ठीक है, यह मेल कंडिडेट के लिए हैं दोस्तो, अब हम बात कर लेते हैं फीमेल कंडिडेट के लिए, तो फीमेल कंडिडेट के लिए जो रेस रहेग मेल के लिए और 14 किलो मीटर की रेस लगा ना फीमेल के लिए यह बहुत ही मुश्किल काम होता है तो अधिक तर आपको यह मान के चलिए देखिए पूरा समझते हैं आप मान के चलिए 600 55 वेकेंसी है इसके लिए ठीक इसमें 5 गुना कंडिडेट पास किये जाएंगे तो यह व 200 के गुरुप में लड़के भगाये जाते हैं ठीक है 100 कभी 200 इस तरह से वह तो कई बैचों में यह आपका रेस कंप्लीट कराई जाएगी यानिकि 4-5 दिन यह रेस आपकी चलेगी तो मान के चलिए आप 100 मैंसे 20 लड़के ही दोस्तों क्वालिफाई कर पाते हैं तो आप प सेंट हो गए तो जो की फिजीकल देने ही नहीं गए थे और जो लड़के फिजीकल देने गए थे उनमें से आदे से ज़्यादा लड़कों पर फिजीकल इसका पास नहीं उपाया था तो सबसे बड़ी जो दिक्कत आती है वो इसकी फिजीकल को लेकर के आती है इसलिए इस कम पढ़ाई करने जो मेरा मतलब है कि कम तयारी करके भी आप इस नोकरी को हासिल कर सकते हैं पिछली बार का जो cut off की अगर हम बात करें तो mail की जो cut off गई थी वो 177 गई थी यह general और OVC को लिकर गई थी जोस्तो ठीक है 177 कटव बहुत कम होती है क्योंकि सबसे ज़्यादा बैटे जो रहता है वह यह हिंदी का रहता है और हिंदी में आप यकीन मान के चलिए अगर आप मेरे चैनल से जोड़े रहेंगे तो हिंदी में आपको कहीं से कहीं सब्सक्राइब कोई दिक्कत नहीं होगी मैं गारंटी के साथ यह कह सकता हूं कि आप असी में से 75 कोशन आसानी से पा सकते हैं और बाकी दोस्तों जीके का हम जीके के मौक टेश्ट बगएरा और सबीज दिक आप जितना कर सकते हैं उतना करने की कोशिस करेंगे खुद से लेकिन मैं हिंदी की गारंटी आपकी ले सकता हूं कि यदि आप मेरे चैनल से जुड़े रहेंगे तो हिंदी का आपको कोई दि भान गया सकती तो चली आप परिक्षा के बारे में बातकर लेते हैं तो दोस्तों आयोग अपना काम सुरू कर दिया है अभी हाली में आपको लोगर्टू वाला द देखा ओगा जो कि 12 वाला रिजंट तक वो गोसित कर दिया गया ठीक से वारे मैं आपको सूचना मिल गई ह होगी तो दोस्तों आप इस परीक्षा देखी यूपी ट्रॉपल Сई सो फोरेश्ट गाड के परीक्ष टॉप पहली है अगर पुर्तर ते पेला हो गई है तो सबसे पहले फोरेश्ट गाड की परीक्षा ह택 संपन्पन कर आई जाए है कि ठीक हैip पहले हमने अब इसकी परीक्षा की जो डेट है वो दोस्तो अक्टूबर महा में बताई जाती है, 2020 अक्टूबर. अक्टूबर में किस दिन ये परिक्षा होगी दोस्तो इसकी सटीक जानकारी नहीं है लेकिन बताये ये जा रहा है कि अक्टूबर में ये परिक्षा आपकी संपन करा ली जाएगी ठीक है तो ये जानकारी दोस्तो हमें मिलिये जो कि हमने आपके साथ सेर कर और बहुत जल्द इसकी जानकारी यूपीटर पलेसी की ओफिसल साइट पर आपको देखने को मिल जाएगी अभी कुछ दिन पहले दोस्तो यूपीटर पलेसी के जो चेयर में ने उनका इंटर्विव किया गया था और उनसे परिक्षा की तितियों के बारे में पूचा गया था कि कौन सी परिक्षा आप कब संपन कराने वाले हैं तो उन्होंने भी दोस्तों यही कहा था कि COVID-19 के चलते हुए जुलाई और अगस्त में साइद कोई परिक्षय संपन ना हो पाए कि आप हम परिक्षा की जो तितियां हैं वो घोसित कर देंगे सितंबर और अगस्त के लाश्ट और सितंबर के सुरू में और अक्टूबर में परिक्षा हैं संपन कराना सुरू कर देंगे ठीक है दोस्तो तो दोस्तो आप अपनी तयारी पूरी तरह से बनाए रखी यदि आप forest garden में interested हैं forest garden को निकालना चांते हैं हरालत में जौब पाना चांते हैं तो आप मान के चलिए आपके पास 2-3 महीने का समय अभी है और किसी भी परिक्षा को निकालने के लिए कम से कम आपके पास 3-4 महीने का समय होना चाहिए ठीक है मान के चलिए यदि कल ही परिक्षा की डेटा जाए तो क्या आप तयार हैं आप बिल्कुल तयार नहीं हो पाएंगे और परिक्षा में सफलता हासिल नहीं हो पाएगी तो दोस्तों आप मान के चलिए कि अक्टूबर को भी अगर हम पकड़ के चलें तो अक्टूबर के अभी हमारे पास 3 महीने जुलाई, अगस्त और सितंबर ठीक है और कैसे अपनी मंजिल तक पहुँच सकते हैं तो आपका कोई सुझाब या कमेंट्स या आप हमसे कुछ पूँचना चाहते हैं तो आप कमेंट वोक्स में अपनी राय और हमसे जो पूँचना चाहते हैं वो पूँच सकते हैं आसा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा यदि अच्छा लगा है तो चैनल को सस्क्राइब करने यदि आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सस्क्राइब करने क्योंकि हम अपने चैनल पर आउथेंटिक जानकारी और अच्छी च वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत